Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, अभी ना मॉर्निंग का टाइम है तो यहाँ पर मैं अपने कामों में लग गई हूँ। और फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आप लोगों को नॉइज़ थोड़ी सी आवाज़ जो है ना वो कम आ रही होगी, क्योंकि मैं बिना वॉइस जो लीड है ना माइक की उससे कर रही हूँ, क्योंकि मेरा माइक ख़राब हो गया है इस वजह से। किया है काम मेरा सब कुछ हो गया है। और कल ग्रॉसरी लेकर आई थी तो वो ग्रॉसरी है ना ला कर रखी हुई है, तो मैंने कल से ना निकाली नहीं है और जमा भी नहीं पाई थी। रात को लेकर आई थी ना तो थोड़ा सा लेट ही हो गई थी। फिर उसके बाद मैंने खाना पीना जो है ना वो बनाने की तैयारी में लग गई थी, तो फिर उस काम को मैंने छोड़ ही दिया था। तो सोचा अभी मैं फटाफट से वो काम कर लेती हूँ। तो यहाँ पर ना मैं थोड़ा सा बैठ गई थी और मैंने सोचा पैरों में नेल पेंट लगा लेती हूँ। काफ़ी दिनों से लगाया नहीं था, सिर्फ पैरों में बस लगाती हूँ मैं, और मतलब हाथों में नहीं लगाती हूँ। पिछले वीडियो में ना इसके पहले वाले और मतलब और थोड़े से हो जाते हैं, मतलब भूल जाती हूँ मैं ना, तो उस पर एक कमेंट था कि हाँ जब मैं हाँ सावन सोमवार वाले दिन की ब्लॉग में आ, मैंने है ना जिस ऑरेंज कलर की साड़ी पहनी है तो वो बिछिया नहीं पहनी थी और पायल, तो उसका एक कारण था फ्रेंड्स, मुझे भी अच्छा नहीं लगता है। वैसे आप सही भी कह रहे थे इस बात को, और कभी-कभी ना मुझे भी ख़राब लगता है, तो उसका कारण ही दूसरा है जिस वजह से मुझे ये करना पड़ता है। तो पता है, पता नहीं क्यों हफ्ते में एक या दो बार ना ऐसे मतलब हफ्ते में हो ही मुझे ना दो उंगलियों में बीच वाली जो उंगलियां होती हैं जिनमें हम बिछिया पहनते हैं, उसमें ना बहुत ज़्यादा खुजली होती है और खुजली के साथ साथ ना काले काले से दाग से बन जाते हैं एकदम धब्बे टाइप में। और इतनी ज़्यादा जैसी बिछिया पहन लेती हूँ ना तो बहुत ज़्यादा खुजली होती है। तो और जैसे ही उसको खुजा लेती हूँ ना एकदम, तो वो जो काली काली सी पपड़ी दो तीन दिनों में पपड़ी बन जाती है ब्लैक ब्लैक टाइप की। फिर उसके बाद ना खुजलाते खुजलाते वो उखड़ जाती है। तो ये मेरे साथ ना मैं बता रही हूँ आप लोगों को लगभग एक डेढ़ साल से मुझे ऐसे ही हो रहा है और पता नहीं क्यों अपने आप ठीक हो जाएगा और अपने आप हो जाता है बीच बीच में। तो फिर जैसे ही ठीक हो जाता है तो फिर मैं पहन लेती हूँ, लेकिन उस दिन ना बहुत ज़्यादा खुजली हो रही थी, उसके एक दिन पहले से ही मुझे हो रही थी, तो मुझे उतारनी पड़ी। फिर उसके बाद ना आ, दो दिन बाद, दो तीन दिन में ठीक हो जाती है ना तो फिर पहन लेती हूँ। पता नहीं है ये कौन सी वाली एलर्जी है, क्या है क्या नहीं, कुछ समझ नहीं आता। फिर मैंने डॉक्टर साहब को दिखाया तो उन्होंने एक ट्यूब लिखा है तो जिसको मैं लगाऊंगी और देखती हूँ उससे क्या फ़र्क पड़ता है। तो इसलिए मुझे ना निकालना पड़ा और उस दिन आपने देख ही लिया।
तो ये रहा और कुछ कमेंट और थे जो मैंने टिफ़िन लिया ना अपने कार्तिक के लिए तो वो टिफ़िन मतलब प्लास्टिक को लेकर तो एक मतलब किसी ने कमेंट किया था कि स्टील का ले लूँ एक बार। तो मैं इस बार पक्का से ही स्टील वाला ही लूँगी क्योंकि अब मैंने सोच लिया है। अभी तो मैंने इसलिए ले दिया था क्योंकि वो है ना थोड़ा सा टूट गया था ना अच्छा नहीं लगता स्कूल में, कितना बुरा लगता है टूटा वाला डिब्बा ले जाने में। तो फिर भी मैंने अभी महीने भर चला लिया और आ, फिर मैंने सोचा अभी पूरा साल है तो अभी जितनी कंडीशन थी उस हिसाब से मैंने ले दिया। और उसके बाद फिर मैं नेक्स्ट बार ना जब भी लूँगी जल्दी ही ले लूँगी तो मैं स्टील वाला ही लूँगी क्योंकि प्लास्टिक मैं भी बहुत अवॉइड करती हूँ। अब मैं प्लास्टिक बहुत कम ही जो है नहीं करती हूँ यूज़। और मैं टिफ़िन में जब खाना पैक करती हूँ ना उसके प्लास्टिक वाले में तो उसको ठंडा कर लेती हूँ। मतलब टिफ़िन में भर देती हूँ लेकिन ढक्कन नहीं लगाती हूँ। वो थोड़ा सा है ना आप लोगों के आ, जो कैमरे के सामने ऐसा कर देती हूँ फिर उसके बाद दोबारा से खोल देती हूँ थोड़ी देर के लिए फिर फिर लगा देती हूँ। तो ऐसे और एक कमेंट और था बहुत बुरा सा था पता नहीं किसने अब उसका नाम तो मैं नहीं लूँगी और ना मैं लेना चाहूँगी। हाँ जो देख रही होंगी ना तो समझ जाएँगी। आ, मतलब मैंने जो एक रेसिपी शेयर करी थी भुट्टे की स्वीट कॉर्न की जो मैंने मुठिया बनाई थी आप पकोड़े भी बोल लो मुठिया बोल लो या कुछ भी स्नैक जो भी वो बोलना चाहें बोल सकते हो। तो मैंने वो बनाया था ना तो पता है किसी ने क्या लिखा कि मैंने जो क्या नाम है उसका वृष्टि होम किचन आ, मैंने उसकी कॉपी करी है। तो मैं बत देखिए मुझे नहीं पता उनने बनाया या नहीं बनाया लेकिन मैंने शॉर्ट में देखा था और दो तीन लोगों की शॉर्ट वही वही आई। तो अब उन्होंने तो तीन चार बार नहीं डाला होगा ना। और मैं और मेरे कहने का मतलब ये है कि चलो अगर मैंने बना भी लिया तो कुछ नया भी तो सीखने को मिला ना। इसमें क्या बुरा हो गया कि मैंने किसी का देख के कॉपी किया है। हम हर किसी का देख के ही तो कॉपी करके ही सीखते हैं ना, क्योंकि हम कुछ भी चीज़ अकेले से कुछ नहीं सीखते हैं। कुछ भी नया सा होता है तो हम किसी का देख लेते हैं, तभी हम वो नया करने की कोशिश करते हैं, मुझे लगता है ऐसा। क्योंकि मैं तो मानती हूँ, क्योंकि मैं जब भी जैसे कि पढ़ाई हो या मेरे काम हो या कुछ रेसिपी वगैरह हो तो मैं जब भी मतलब नहीं होता है ना ऐसे मन तो किसी को देख लेती हूँ ना तो उससे क्या होता है मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो जाती हूँ। देख के ही ना अंदर से एकदम दिल ना खुश हो जाता है कि हाँ ये ऐसा करना सही है। तो मुझे तो नहीं लगता है कि हाँ अगर हम किसी की वैसे कॉपी तो नहीं की है, लेकिन आप, आपको लगता है कॉपी की तो अब आप जो समझ, समझना चाहें समझें।
लेकिन हाँ मैं, मैंने आज ना पूरा वीडियो ना सिर्फ़ कमेंट पे ही बनाया, मुझे मन नहीं कर रहा था बिल्कुल बनाने का। वैसे इतना मैं दिमाग नहीं लगाती हूँ, ना इतना कमेंट पे ध्यान देती हूँ। पर होता है ना कि अब जिनको तो करना है तो वो तो करेगा ही कमेंट, किसी को क्या फ़र्क पड़ता है। अब कोई कितनी मेहनत से बना रहा है या कैसे बना रहा है, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो उसको तो जो चाहे बोलना है, चले जाना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि आ, किसी को अच्छा नहीं बोल सकते हैं, वो मतलब नहीं बोल सकते तो कम से कम बुरा मत बोलिए। तो इसमें मतलब है ना ये कॉपी करने वाली बात है ना, ये मुझे सबसे ज़्यादा बुरी लगी कि भाई कॉपी, इसमें कॉपी करने वाला क्या था। भाई रेसिपी तो एक सी हर कोई, अब जैसे दाल चावल बनता है तो क्या सब लोग दाल चावल कॉपी करके बनाते हैं? सबकी कॉपी ही करते रहते हैं, तो सबके घर में दाल चावल बनता है, डेली बनता होगा और थोड़ा बहुत मतलब डिफरेंस भी रहता होगा कि किस तरीके से कैसे बनता है। हर किसी की जो रेसिपी होती है ना थोड़ी सी डिफरेंस रहती है, बिल्कुल अलग ही रहती है, डिफरेंट सॉरी <laughs> मैं एक तो वर्ड है ना मेरे थोड़े से आ, वो हो जाते हैं, तो आप लोग प्लीज़ इग्नोर कर दीजिएगा। तो आप लोग मतलब है ना इतना मत वो किया कीजिए प्लीज़, मुझे अच्छा नहीं लगता ना इस तरीके के कमेंट। मैं कितनी मेहनत से, मैं कितना काम करती हूँ, मेहनत करती हूँ, आप लोगों को तक मतलब आप लोगों के यहाँ एक वीडियो पहुँचाती हूँ कि मैं उस वीडियो को बनाने में भी मतलब कितनी मेहनत लगती है। अब वो तो मेरा काम ही है, मैं ये नहीं कहती हूँ कि आप लोग आ, मतलब अब मैं क्या बोलूँ, एक तो ऐसे समय पे मैं कुछ बोल नहीं पाती हूँ इस टाइम मतलब शब्द वगैरह, तो मैं अपने मतलब हिसाब से पूरी कोशिश करती हूँ कि अच्छा से अच्छा करने की। और मेरा तो काम ही है यूट्यूब का काम भी करना, घर का काम और जो भी मेरा रूटीन रहता है तो मेरे लिए तो एक जॉब ही है, तो मैं उसमें लगी रहती हूँ और पूरा कोशिश करती हूँ कि परफेक्ट से परफेक्ट बनाने की कोशिश करूँ।
चलिए हो गई ये सारी बातें, अब इस बात पे ख़त्म करते हैं। चलिए अपने काम पर फोकस करते हैं। और यहाँ पर ना मैं जो ग्रॉसरी लाई थी वो मैंने धीरे धीरे करके भर दी है। और जैसे कि मैंने कहा था मैं चाय पत्ती चेंज करने वाली हूँ, तो मैंने चाय पत्ती ना चेंज करी, इस महीने दूसरी वाली लेकर लेकर आई हूँ। उसका नाम है रेड लेबल। तो अब देखते हैं इसका टेस्ट। मैंने ये वाली चाय कभी नहीं पी है, फ़र्स्ट टाइम मैं पी रही हूँ। तो कड़क वाली चाय है, क्योंकि मुझे ना कड़क चाय बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर ना देखिए चाय जो है ना बन गई है। और ये वाला जो कुर्ता है ना मैंने कितने महीनों बाद पहना, मुझे भी नहीं पता मैंने कब पहना था। तो ये मैंने काफ़ी महीनों बाद पहना है, महीनों सालों पता नहीं क्या कब हो गए होंगे। तो जब ये मैंने पहना ना तो मम्मी ने देखा तो मम्मी कह रही थी कि ये अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, ये कब लिया। तो उन कुछ चीज़ें ऐसी रहती हैं ना, दबी रह जाती हैं ना, तो पता ही नहीं चलती हैं कि कौन सी चीज़ रखी भी है या नहीं। तो एकदम न्यू का न्यू रखा था और मैंने तो इसको देखा था कि नहीं कभी, बहुत ज़्यादा नीचे दबा हुआ था। तो फिर मैंने इसी को निकाला, मैंने सोचा चलो आज इसको पहनते हैं। कलर भी मुझे ना इस तरह के कलर भी बहुत पसंद है। तो यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें और रह गई थी, तो ये भी मैं मैं पहले चाय बनाने में लग गई थी, फिर उसके बाद यहाँ सारी चीज़ें जो है ना ला कर रख ली हैं, तो ये मैं भर दे रही हूँ। और खाना पीना जो है मेरा कुछ कुछ रखा है, तो थोड़ी बहुत ही मुझे कुछ बनाना है खाना में, तो सोचा चलो ये काम तो सबसे पहले कर देते हैं। तो जिन जिन डिब्बों में सामान था उनमें मैंने भर दिया है और जो डिब जौन से डिब्बे खाली हो जाते हैं ना, तो उनको मैं पहले अच्छे से वॉश कर लेती हूँ, साफ़ करके सुखा लेती हूँ, फिर उसके बाद उनमें भरती हूँ। और यहाँ देखिए मेरी जो पन्नियों की दुकान भी है ना, एकदम इतनी सारी पन्नियाँ हो गई ना कि मैं फेंकती नहीं हूँ, रख लेती हूँ, क्योंकि ज़रूरत पड़ती है ना, कभी ना कभी कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है पॉलीथीन में रखने की, इसीलिए मैं इनको डस्टबिन में नहीं डालती हूँ, बचा कर रखती हूँ। कभी कभी है ना कार्तिक का टिफ़िन बॉक्स भी रख देती हूँ बड़े से पॉलीथीन में, ये लगता है कि कहीं लीकेज वगैरह जैसे कि ऑयल वगैरह गिर ना जाए इस वजह से। और वैसे लगती ही रहती हैं मुझे तो थोड़ी बहुत कभी ना कभी, तो इसलिए मैं सारी पॉलीथीन वगैरह जमा करके और रख लेती हूँ। यहाँ पर मेरे हस्बैंड ना कुछ बातें भी कर रहे थे, कुछ बोल रहे थे और यहाँ पर काम भी हो रहा था। कार्तिक भी था तो पूछ रहा था मम्मी क्या बनाना इस टाइम पे ना, वो पूछ रहा था मुझसे कि मम्मी क्या बना रही खाना में। तो बस उसको खाना में ही सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है कि सुबह शाम बस क्या बन रहा क्या नहीं बन रहा। फिर जो भी पूछता है तो फिर मुझे बनाना पड़ता है। चलो उसके मन का भी हो जाता है, खुद दिल भी खुश हो जाता है उसका। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं इसी के साथ एंड करती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.